Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and students, आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है क्योंकि मैं आज आप लोगों को कुछ ऐसे tricks बताने वाली हूँ जिनको अगर आप लोग फॉलो करते हो तो डेफिनेटली फर्स्ट अटेम्प्ट में आप लोग अपना नेट jrf Qualify कर सकते हो। सो, आज हम लोग बात करने वाले हैं ugc net paper 2 के बारे में। सो पेपर 2 जो है बहुत इंपॉर्टेंट पेपर होता है, आपका सब्जेक्ट सेंट्रिक पेपर होता है एंड इसमें जो भी tricks होती है, syllabus बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन टाइम अब हम लोगों के पास सिर्फ 60 डेज है। तो 60 डेज में किस तरह से आप लोग syllabus को कवर करोगे, क्या tricks यूज करोगे, ये सब चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। सो स्टूडेंट्स, वैसे तो ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल है क्योंकि ये tricks सभी यूनिट, सभी सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए चलेगी, लेकिन क्योंकि पर्टिकुलर मुझे एक syllabus आप लोगों को बताना है तो मैं यहाँ पे Computer Science की बात करने वाली हूँ, ठीक है। सो, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पेपर के पैटर्न को, syllabus डिस्कशन को जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, and unit wise important topics. ये वाला जो सेक्शन है ये हमारी आज की वीडियो का most important सेक्शन रहने वाला है क्योंकि होता क्या है, बहुत बड़ा syllabus होता है तो हम हर एक पॉइंट को तो नहीं पढ़ सकते, तो unit wise जो इंपॉर्टेंट एंड repeated topics हैं उनको मैं इस वीडियो के एंड में आप लोगों को बताने वाली हूँ, ठीक है। सो इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देखिएगा। मैं आपको गारंटी देती हूँ कि अगर आप लोग ये topics को ही पढ़कर जाते हो सिर्फ, तो भी आप लोग अपना एग्जाम Qualify कर सकते हो। तो 60 डेज कंप्लीट स्ट्रेटेजी जो मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, ये ऐसी स्ट्रेटेजी है जिसको मैंने खुद फॉलो किया था एंड मैंने भी 60 डेज में ही अपना एग्जाम Qualify किया था। तो अगर आप लोग इन tricks को फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपका एग्जाम Qualify होगा ही होगा। साथ ही मैं बताऊंगी कि किस तरह से आपको पढ़ाई करनी चाहिए। हार्ड वर्क नहीं करने का टाइम है ये, अभी हमें स्मार्ट वर्क करना है, ठीक है। Unit wise most expected topics हम देखेंगे एंड short tricks मैं बताऊंगी कि किस तरह से 60 डेज में हम entire syllabus paper 1 and paper 2 का कवर कर सकते हैं। सो, एक भी पॉइंट मिस मत की, मत कीजिएगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स, ugc NET paper में जो है हमारे paper pattern को दो सेक्शंस में डिवाइड किया जाता है, paper 1 and paper 2, right. So paper 2 जो होता है ये होता है हमारा subject centric paper and paper 1 होता है कॉमन पेपर जिसका syllabus सभी स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल सेम होता है। पेपर 1 में 50 क्वेश्चंस पूछते हैं एंड पेपर 2 में पूछे जाते हैं 100 क्वेश्चंस, यानी कि सिर्फ Computer Science से आप लोगों को 100 क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे, 200 मार्क्स इसका वेटेज होगा। टोटल 300 मार्क्स का पेपर होता है एंड 3 आवर्स में हमें ये कंप्लीट करना है विदाउट एनी ब्रेक। तो ये चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए। तो Computer Science की अगर बात करें तो सब्जेक्ट कोड है 87 एंड सब्जेक्ट का नेम है Computer Science and Application. तो ये कोड एंड नेम आप लोगों को हेल्प करेगा जब आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करोगे, ठीक है।
सो, अब आते हैं tricks पे। तो पहला है tricks to qualify UGC NET computer science. तो सबसे पहले तो आप लोगों को syllabus के बारे में पता होना चाहिए। मैं आप लोगों को हमेशा बताती हूँ कि कभी भी कोई एग्जाम आप लोग दे रहे हो, सबसे पहले उसका syllabus देखो। syllabus को आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर क्या करोगे, डाउनलोड करोगे। एंड then मैं सजेस्ट करती हूँ कि आप लोग उसको प्रिंट करके अपने पास रख लीजिए, पेपर वन भी एंड पेपर टू भी। इससे क्या होगा, आप लोग syllabus को अच्छे से समझ पाओगे कि कौन कौन सी यूनिट्स है। जब आप लोगों को पता चल जाएगा कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स इसमें ऐड किए गए हैं, उसके बाद आप कैटेगराइज करोगे अपनी प्रायोरिटी के बेसिस पे। जैसे कि Computer Science में हमें टोटल टेन यूनिट्स होती हैं एंड पेपर वन जो होता है उसमें भी टोटल टेन यूनिट्स होती हैं। सो Computer Science में अगर आप लोगों को लगता है कि मुझे डीबीएमएस भी पसंद है, मैं उसको कर सकती हूँ, होता है ना सब स्टूडेंट्स के favourite subjects, DBMS, operating system, computer networking, software engineering, artificial intelligence, ठीक है। इस तरह से आप लोगों ने जो भी आपकी प्रायोरिटी वाले सब्जेक्ट्स हैं उनको इस तरह से मार्क कर देना है, जिसमें आप लोग कॉन्फिडेंट हो, जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट है आप लोगों ने उसी से हमेशा स्टार्ट करना है, ठीक है। एंड मैं आप लोगों को बता दूं कि ये syllabus देखकर कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना, क्योंकि syllabus बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। एंड ऐसा नहीं है कि हर एक टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कई बार क्या होता है, ऐसे टॉपिक्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि syllabus में मेंशन ही नहीं होते, वो सब टॉपिक्स होते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि मैं यहाँ पे यही चीज़ें आप लोगों को क्लियर करने वाली हूँ, इंपॉर्टेंट एंड रिपीटेड topics ही आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही नेक्स्ट पॉइंट है analyse previous year question and try to solve them. तो आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने हैं, इससे आप सभी को एक आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं एंड उनका क्या डिफिकल्टी लेवल होता है, ठीक है। एंड जितने भी यहाँ पे यूनिट्स हैं, ये मोस्टली जो आपने अपने पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर ग्रेजुएशन टाइम पे पढ़ी है, ये वही यूनिट्स होती हैं, ठीक है। तो आप लोग बहुत ईजिली इनको पढ़ सकते हो। सो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, अब आप लोग बोलोगे कि मैम सिक्सटी डेज है, अब हम यहाँ पे पढ़ें या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करें। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके लिए हम आपकी हेल्प करते हैं। सो, हम आपके लिए लेकर आए हैं Computer Science का complete course, जिसमें हम आपको देते हैं कंप्लीट वीडियो लेक्चर सीरीज। इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किया गया है, जो टॉपिक्स हर साल एग्जाम में आते हैं, इन सभी को हम लोग डिटेल में आपको बताने वाले हैं। एंड कुछ ऐसे tricks भी बताएंगे जिसकी हेल्प से आप लोग बोलोगे कि हमने एक बार ये चीज़ पढ़ी थी, एग्जाम तक हम नहीं भूल पाए, ठीक है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिक्सटी डेज में इतना टाइम नहीं होता कि हम लोग नोट्स भी बनाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी खुद ढूंढेंगे। तो complete course होगा तो आप लोगों के लिए ईजी हो जाएगा। इसके साथ हम आपको देते हैं फुल syllabus नोट्स। ये बिल्कुल अपडेटेड नोट्स हैं, इसमें जितने भी topics रिपीट होते हैं उन सभी को मार्क किया गया है। सिर्फ topics ही नहीं, जो भी सब टॉपिक्स होते हैं ना, जो कि इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन सभी को भी यहाँ पे डायग्राम्स, ग्राफ्स की हेल्प से प्रेजेंट किया गया है।
साथ ही हम आपको देते हैं महा marathon and solve previous year question. So ये है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। आप लोगों को सॉल्व प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलते हैं in the form of PDF, जिससे आप लोगों को एक आइडिया भी हो जाएगा एंड आपकी फाइनल रिवीजन में बहुत हेल्प हो जाएगी। क्योंकि Computer Science एक ऐसा पेपर है जहाँ पे गेट के previous year questions and UGC NET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। वो थोड़ी सी स्टेटमेंट में चेंजेस होते हैं, बाकी एग्जाम वही होते हैं। आप लोग अगर एक से दो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ लेते हो, उसके बाद next questions, next previous year questions जो है ना, वो आप लोग खुद से समझ जाओगे कि कितने इजीली आप सॉल्व कर पाते हो। इसके साथ ही हम आपको देते हैं mock test for all units, जो कि आपकी फाइनल फाइनल रिवीजन में बहुत हेल्प करेंगे। एंड इस complete course की वैलिडिटी रहेगी वन ईयर। एंड स्टूडेंट्स अभी दो दिन के लिए, सिर्फ दो दिन के लिए ऑफर चल रहा है। अगर आप लोग इस complete course का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको seven hundred, seven thousand fee pay नहीं करनी है, आपको सिर्फ फी पे करनी होगी five thousand rupees for one year. ये बहुत अच्छा ऑफर है। एंड इस complete course को एक्सेस करने के लिए आप लोग स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो, या फिर हमारा ऐप Global Online जो कि बिल्कुल फ्री ऐप है, इसको भी डाउनलोड कर सकते हो। एंड इसके साथ एक गुड न्यूज़ भी ये है कि अगर आप लोग ये फाइव थाउजेंड रुपीज़ पे करके Computer Science का course परचेज करते हो तो इसके साथ पेपर वन का complete course हम आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, यानी कि पेपर वन में free video lectures, free update notes in the form of PDF, most expected MCQs, maha marathon, solve previous year question and sixty plus mock test, ये Computer Science के साथ हम आपको बिल्कुल फ्री देते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा ऑफर है स्टूडेंट्स, आप लोग जल्दी से जल्दी इस नंबर पर कांटेक्ट करके एक्सेस कर सकते हो। एंड अगर आप लोग complete course नहीं चाहते हो, आप लोग चाहते हो कि सिर्फ हम स्टडी मटेरियल लें पेपर टू का, तो यहाँ पे आप लोग टोटल फोर्टीन सब्जेक्ट्स की लिस्ट देख सकते हो। ठीक है, सो यहाँ पे Computer Science में मेंशन है। Computer Science का सिर्फ स्टडी मटेरियल अगर लेना चाहते हो तो इसमें आपको मिलेगा full syllabus notes and most expected MCQs. ठीक है, एंड इसकी फी है सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज। इसके साथ आप लोगों को पेपर वन फ्री नहीं हम देंगे। ठीक है, पेपर वन सिर्फ आप लोगों को complete course के साथ ही मिलेगा। तो ये स्टडी मटेरियल भी आप लोग ले सकते हो। एंड इन सब चीज़ों को एक्सेस करने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाकर हमारे ऐप Global Online को डाउनलोड करना है। ये है इस ऐप का ऑफिशियल लोगो। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको लॉगिन करना होगा एंड then यहाँ पे store section में जाकर के इस तरह की स्क्रीन एक नजर आ जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को डायरेक्टली Computer Science लिखना है एंड then आप इस complete course को एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है स्टूडेंट्स आप सभी के लिए।
सो, इसके साथ ही नेक्स्ट ट्रिक है हमारे पास have selective study material accordingly. So again वही बात आ गई कि अब स्टडी मटेरियल आप लोगों के पास बेस्ट होना चाहिए, तो उसके लिए भी आप ये कोर्स आपके लिए हेल्पफुल है। Time management is very important. आप लोग अगर रेगुलर रखते हो कि यस हमने ये रेगुलर क्लासेस भी लगानी है, खुद से भी अगर आप लोग सेल्फ स्टडी करते हो तो सेल्फ स्टडी भी आप लोगों ने रेगुलरली करनी है, एक भी दिन मिस नहीं करना है, चाहे थोड़ा पढ़ो लेकिन ज़रूर पढ़ो। तो टाइम मैनेजमेंट और जो आपकी कॉन्टिन्यूटी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है मेक योर ओन स्ट्रेटेजीज, ठीक है। सो किस तरह से पढ़ना चाहते हो, जैसे कई लोग मॉर्निंग में पढ़ना पसंद करते हैं, कई लोग नाइट में पढ़ना पसंद करते हैं, कई लोग लाइब्रेरी में पढ़ना पसंद करते हैं, ठीक है। सो जैसा भी आप लोग एनवायरनमेंट चाहते हो, जैसे भी स्ट्रेटेजीज आप चाहते हो वो फॉलो कर सकते हो, ठीक है। बीच बीच में ब्रेक ले सकते हो, कई लोग जैसे आठ से दस घंटे कंटिन्यू भी बैठ सकते हैं, कई लोग टू आवर्स पढ़ेंगे फिर ब्रेक चाहिए, टू आवर्स पढ़ेंगे फिर ब्रेक चाहिए। तो जो भी आप लोगों को कंफर्टेबल लगता है आप उसी स्ट्रेटेजी को फॉलो कीजिएगा, ठीक है। नोट्स बनाने हैं एंड शॉर्ट नोट्स भी बनाने हैं। सो नोट्स तो हम आपको बिल्कुल यहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं एंड इसके अलावा मैं गारंटी देती हूँ कि आपको कुछ भी और करने की ज़रूरत नहीं है। एंड एक बात और बता दूं कि अगर ये आप complete course ज्वाइन करते हो तो जितनी भी हमारी पीडीएफ्स हैं, ठीक है, जो भी हमने थियोरी लेक्चर्स, एमसीक्यूज लेक्चर्स लिए हैं, जो भी पीडीएफ्स हैं वो एज इट इज़ हम आपको दे देते हैं, तो ये भी आप लोगों के लिए एक बेनिफिट है, ठीक है। सो मॉक टेस्ट को रेगुलरली दीजिए एंड अपने पेपर वन को इग्नोर मत करना। इसमें मैंने आप लोगों को बताया है कि पेपर वन में हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग यूनिट है, तो आप लोग पेपर वन को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, ठीक है। And do smart study. So इस समय हमारे पास हार्ड वर्क करने का टाइम नहीं है कि हम लोग बेसिक डेफिनेशन से शुरू करें, नोट्स बनाएं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को खुद सर्च करें, इतना समय हमारे पास नहीं है। सो, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि कंप्लीट स्टडी मटेरियल होगा तो you can easily continue your studies, ठीक है। सो, अब आते हैं unit wise एनालिसिस पे। सो Computer Science में ये पहली यूनिट है जिसका नाम है discrete structures and optimizations. So discrete structure and optimization बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है एंड बहुत ईजी यूनिट है। इसमें से मैं आप लोगों को अगर बताऊं तो एग्जाम में एट टू टेन क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं, यानी कि सिक्सटीन टू ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन इसमें हर साल पूछे जाते हैं, ठीक है। सो कहाँ से क्वेश्चन आते हैं? एक क्वेश्चन आप लोगों का डेफिनेटली पूछा जाता है प्रोपोजिशनल लॉजिक या फिर प्रेडिकेट लॉजिक से, एक क्वेश्चन इस सेक्शन से आएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन आता है आप लोगों का श्योर है जो कि परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन से आता है, ठीक है। या तो क्वेश्चन परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन का होगा या फिर प्रोबेबिलिटी का होगा, तो इन दोनों टॉपिक्स को आप लोगों ने जरूर पढ़ लेना है, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं ग्रुप थियोरी की। सो ग्रुप थियोरी से हमारे ये जो आइसोमॉर्फिज्म, होमोमॉर्फिज्म, ऑटोमॉर्फिज्म है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, यानी कि जो कंप्लीट एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है यहाँ से क्वेश्चन आता है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है ग्राफ थियोरी से। सो ग्राफ थियोरी में ये जो है हमारे पास circuits, Hamiltonian path, circuit, planar graph, spanning tree, traversal. Yes, ये tree traversal is the most important topic, ठीक है। सो एक या दो क्वेश्चन आते हैं ग्राफ वाले सेक्शन से। एक बेसिक क्वेश्चन आता है बूलियन अलजेब्रा से। इन सब चीज़ों को मैं डिटेल में अपने लेक्चर्स में बता चुकी हूँ, ठीक है। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा है, मैं प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग उसको देख सकते हो, ठीक है। एंड ऑप्टिमाइजेशन वाला सेक्शन है, यहाँ से पर्ट सीपीएम से एक क्वेश्चन आता है, ठीक है। PERT CPM, graphical solution and यहाँ पे simple and dual simplex method. So ये topics हैं जो मैंने मार्क किए हैं, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट यूनिट है कंप्यूटर सिस्टम आर्किटेक्चर, ठीक है। यहाँ से भी नाइन टू टेन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कई बार थोड़े ज़्यादा भी हो जाते हैं, लेकिन आप लोग on an average nine to ten question रख के चलिए, ठीक है। सो इसमें एक क्वेश्चन बूलियन एल्जेब्रा से पूछा जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है फ्लिप फ्लॉप से। एक क्वेश्चन यहाँ पे जो श्योर क्वेश्चन है वो आता है हमारे नंबर सिस्टम एंड कन्वर्जन से। इस सेक्शन को तो आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा, ये नंबर सिस्टम एंड कन्वर्जन सिर्फ इसी पॉइंट से क्वेश्चन आता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है ये वाला सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, register transfer and micro operation. इसमें से डायरेक्टली कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बस एंड मेमोरी ट्रांसफर कुछ भी, ठीक है, लेकिन बेसिक क्वेश्चन होता है। Memory reference instruction, input output and interrupt, ठीक है। सो अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल, ये कंप्लीट सेक्शन भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्टैक ऑर्गेनाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है एंड सिस्क रिस्क, हर साल एक question CISC computer and RISC computer से जरूर आता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास पैरेलल प्रोसेसिंग एंड पाइपलाइनिंग, ये क्वेश्चन यहाँ से आता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मेमोरी हायरार्की, ये वाला जो सेक्शन है ये दो, एक क्वेश्चन इनपुट आउटपुट से, एक क्वेश्चन मेमोरी हायरार्की से। एंड आप लोगों ने ये नहीं समझना है कि हमने कैशे मेमोरी की डेफिनेशन पढ़ ली एंड then हो गया, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता, थोड़ा सा वो एग्जाम्पल के साथ या थोड़ा सा घुमा करके क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। सो मेमोरी हायरार्की से कई बार दो क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, इस कंप्लीट सेक्शन से दो क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। सो मल्टी प्रोसेसर जो है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो कैशे कोहरेंस से आता है, अदरवाइज नहीं आता है। तो आप लोग देख सकते हो सिर्फ मैंने इतने बड़े syllabus में कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं एंड एग्जाम में सिर्फ वहीं से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है programming languages and computer graphics. So इसमें हमारे पास जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं पहले तो ये वाला सेक्शन प्रोग्रामिंग इन सी, इसमें आइडेंटिफायर्स हैं, टोकन्स है, एरे है। जैसे कि एरे का कोई एक प्रोग्राम आप लोगों को दे देंगे एंड पूछेंगे कि इसका आउटपुट क्या है। एंड कई बार क्या आता है कि एरे के बेस पे ही दो क्वेश्चन पूछ लेंगे, तीन क्वेश्चन पूछ लेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपका programming in C plus plus की आइडेंटिफायर्स क्या होते हैं, इनहेरिटेंस, ओवरलोडिंग, ये सब चीज़ें क्या होती हैं। एक क्वेश्चन पूछा जाता है वेब प्रोग्रामिंग से, इसमें भी आप लोगों के पास एच टी एम एल का प्रोग्राम दिया होगा एंड आपको बताना है कि उसकी आउटपुट क्या आ सकती है, ठीक है। अब बात करते हैं कंप्यूटर ग्राफिक्स की। Most important raster scan and random scan, इनको याद रख लीजिए, ठीक है। सो इससे एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आ सकता है एंड एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता है पॉइंट्स एंड लाइन से। इसमें line drawing algorithm, mid point circle and ellipse algorithm, scan line polygon, fill algorithm, ठीक है। सो यहाँ से लेकर के यहाँ तक आप लोग रख लीजिए कि एक न्यूमेरिकल जरूर पूछा जाता है। तो ये एक वीडियो में मैंने कवर किया है, आप लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। Scaling, rotation, reflection and shear transformation, एक क्वेश्चन यहाँ से आता है कि एक डायग्राम दिया होगा, आपको बताना है कि अगर इसको हमने टू डी ज्योमेट्री में रोटेट करना है तो हम कैसे करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट थ्री, थ्री डी ऑब्जेक्ट है, यहाँ से भी एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, राइट। सो यहाँ पे पूछा जाता है Bezier and B spline surfaces से, बी स्प्लाइन कर्व, ठीक है, ये वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप लोग देख सकते हो इतने बड़े syllabus में से सिर्फ इतने से topics हैं जो कि हर बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आती है most important unit D B M S, इससे हमेशा टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। कई बार क्या होता है स्टूडेंट्स, जैसे कि एक पैराग्राफ दिया है, ठीक है, डीबीएमएस में टेबल्स होते हैं ना हमारे पास। अब क्या होता है एग्जाम में एक टेबल दिया होता है एंड उसी के टेबल के बेसिस पे फाइव क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। सो डीबीएमएस में यही तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आप लोगों को क्वेरीज आती हैं, ठीक है, डीबीएमएस में सीक्वल क्वेरीज होती हैं, D D M L, sorry D D L, D M L, D C L, T C L, ठीक है, ये आप लोगों को पता होने चाहिए। इसके साथ ही आप लोगों को पता होनी चाहिए इंसर्ट ऑपरेशन, ऐड कैसे हम ऐड करते हैं नई वैल्यू टेबल में, ठीक है, कैसे डिलीट करते हैं, ठीक है। इसके साथ ही आप लोगों को पता होना चाहिए एंटिटी रिलेशनशिप डायग्राम्स, ठीक है, और जो भी कीज होती हैं, प्राइमरी की, सेकेंडरी की, ठीक है, जितनी भी टाइप की कीज होती हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है डीबीएमएस के लिए। तो ये जो फंक्शंस मैंने बताए हैं इनको आप लोग नोट कर लीजिए। सो डीबीएमएस में जनरली यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है डेटा वेयर हाउस, इसमें ओ लैप, ओ एल टी पी जरूर आता है एंड बिग डेटा जरूर आता है, ठीक है। इसमें मैप रिड्यूस एंड हडूप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद नो सीक्वल से एक क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ गया तो ठीक है, नहीं तो नहीं आते। तो यानी कि डीबीएमएस में अगर आप लोगों के जो कॉलेज लेवल की बेसिक चीज़ें होती है ना, अगर आप लोग उनको भी अच्छे से पढ़ के जाते हो तो भी आप लोग डीबीएमएस कवर कर सकते हो, ठीक है। सो, लेकिन इसमें प्रैक्टिस चाहिए, तो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो सकती है वो कीजिए। सो, वो अगर आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करते हो डीबीएमएस के लिए तो वो भी आप लोगों के लिए काफ़ी है। नेक्स्ट है system software and operating system, again important unit है, एट टू नाइन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इससे। सो, इसमें कंपाइलर्स एंड इंटरप्रेटर से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। सिस्टम कॉल से ज़रूर क्वेश्चन पूछा जाता है, बूटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, क्रिटिकल सेक्शन प्रॉब्लम ये आप लोगों को पता होगा, कॉलेज लेवल में भी आते थे इससे क्वेश्चन, ठीक है। Client server system and centralised system, IPC inter process communication, ठीक है। एंड एक थ्रेड से क्वेश्चन आता है, CPU scheduling, very very important. कई बार फाइव क्वेश्चन सिर्फ सीपीयू शेड्यूलिंग से ही पूछे जाते हैं, बाकी topics वो कवर ही नहीं करते। तो CPU scheduling and deadlock most repeated and most important topics हैं, ठीक है। मेमोरी मैनेजमेंट को आप लोग थोड़ा बहुत देख सकते हो, जिसमें कि पेजिंग एंड सेगमेंटेशन से क्वेश्चन आता है। एंड स्टोरेज मैनेजमेंट में आप लोगों का रेड मॉडल, इसको थोड़ा सा एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। सो, यहाँ पे और है, ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम के अंडर ही आता है। यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम को आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। एंड इसके अलावा ये जो डिस्क स्ट्रक्चर है, input output hardware, application input output, इन पे भी आप लोग एक बार नजर मार लीजिएगा, ठीक है। एंड एक क्वेश्चन आता है सिक्योरिटी से, एंड एक क्वेश्चन आता है वर्चुअलाइजेशन से, ठीक है। सो इतने ही topics हैं, अगर अभी बाय चांस मैं कुछ मिस कर रही होंगी तो मैं आप लोगों को वो भी बता दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है software engineering, most easy, one of the most easiest unit and most important and scoring unit. तो मैं तो आपको बोलती हूँ कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से शुरू करो, बहुत अच्छे से आप लोग स्कोर कर सकते हो, ठीक है। सो, इसमें आता है एक तो ये जो मॉडल्स हैं, जैसे एजाइल मॉडल है, एक्सट्रीम मॉडल है आप लोगों के पास, ठीक है, इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ पे आप लोगों से एसआरएस से, एसआरएस डॉक्यूमेंट क्या होता है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, डेफिनेशन पढ़ लोगे तो आ जाएगा। एक श्योर क्वेश्चन है कोहिजन एंड कपलिंग, बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है, श्योर क्वेश्चन है, आप लोग दस साल पुराने क्वेश्चंस भी देख लो, कपलिंग एंड कोहिजन मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। एक आता है ISO 9126 quality factor, quality control and quality assurance, risk management, ये जो बेसिक बेसिक चीजें हैं ना, risk management, risk mitigation, software reliability, इनकी डेफिनेशंस पढ़ लेना। एक क्वेश्चन यहाँ से आता है, ठीक है। एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता है एलओसी एंड फंक्शनल पॉइंट से, एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता है कोकोमो से, यानी कि एस्टिमेशन वाला जो सेक्शन है इससे एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। सॉफ्टवेयर टेस्टिंग से दो क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं, ये बहुत ईजी है, ठीक है। इसमें व्हाइट बॉक्स ब्लैक बॉक्स क्या होता है, इनमें डिफरेंस क्या होता है, इस तरह के ये जो सॉफ्टवेयर टेस्टिंग वाला सेक्शन है इससे मैच द फॉलोइंग के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। एंड अगेन एससीएम में software reuse, software re engineering and software engineering, इन तीनों को पढ़ के जाइएगा। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, डायरेक्ट डेफिनेशन पूछी जाती है हर साल, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इजी यूनिट है। नेक्स्ट आता है data structures and algorithm, again important unit. So इसमें पहला तो आप लोग स्टैक और क्यू को नोट कर दीजिए, प्रायोरिटी क्यू, यानी कि अगर मैं आप लोगों को एक आइडिया दूं तो ये आप पहला सेक्शन पूरा पढ़ लीजिए, बेसिक इंट्रोडक्शन है सिर्फ, ठीक है। थ्योरी लेक्चर्स देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगी। एक, एक या दो क्वेश्चन यहाँ से आएगा, एक क्वेश्चन आएगा टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी से, जो कि श्योर क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन आता है ग्रीडी एल्गोरिदम से या फिर डिवाइड एंड कंकर एल्गोरिदम से, ठीक है। एक क्वेश्चन आता है ग्राफ एल्गोरिदम, ये तीन चार चीजें, BFS, DFS, shortest path, minimum flow, minimum spanning tree. Minimum flow के अलावा बाकी सब topics इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन यहाँ पे, ये टॉपिक कई बार पूछ लेते हैं लेकिन हर बार नहीं पूछते, ठीक है। एंड एडवांस में आप लोग पढ़ सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे आप लोगों ने पैरेलल एल्गोरिदम एंड सॉर्टिंग पढ़ना है, अदरवाइज ऊपर के जो क्वेश्चंस है ये बिल्कुल बेसिक्स हैं, ठीक है। इनके थ्रू भी आप लोग एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो। नेक्स्ट है टीओसी, ठीक है। ये यूनिट जो है यहाँ से थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। सो अपने इंटरेस्ट की बात है, सो इसमें लेक्सिकल एनालिसिस जरूर पढ़ के जाइएगा, डीएफए जरूर पढ़ के जाइएगा। इसके बाद L R parser, L A L R parser, ठीक है, पार्सर सॉरी, ठीक है। इसके बाद code generation and code optimization, ठीक है, ये पार्सिंग वाला, syntax analysis and semantic analysis, ये कंप्लीट सेक्शन जरूर पढ़ के जाइएगा। एक question Turing machine, sure question है ये, ठीक है। सो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। नेक्स्ट यूनिट है कंप्यूटर नेटवर्किंग। इसमें भी लैन मैन वैन आप लोगों को पता है, बस टोपोलॉजी, स्टार टोपोलॉजी ये आप लोगों को पता है, एनालॉग डिजिटल सिग्नल आप लोगों को पता है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन थ्रूपुट एंड बैंडविड्थ से जरूर आता है, basic question. LAN MAN WAN ये बेसिक चीजें ये भी आपको आती होंगी। Most important सेक्शन टीसीपी, ये थर्टी मिनट्स का मेरा एक लेक्चर है, आप लोग सिर्फ और सिर्फ अगर उसको भी फॉलो करते हो तो कंप्यूटर नेटवर्किंग में आप लोगों के फाइव मार्क्स पक्के हो जाएंगे आज के आज ही, ठीक है, जिसमें मैंने टीसीपी, आईपी, प्रोटोकॉल सूट और ये सब बताया है। एंड स्टूडेंट्स कंप्यूटर नेटवर्किंग में मैं इतनी ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ आपको बोल सकती हूँ कि अगर आप मेरे वीडियो लेक्चर्स को फॉलो करते हो तो कंप्यूटर नेटवर्किंग में आपके बारह क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यानी कि चौबीस क्वेश्चंस, चौबीस मार्क्स आप लोगों के कंप्यूटर नेटवर्किंग में पक्के हो जाएंगे। इस चीज़ की तो मैं गारंटी लेती हूँ कि मेरे नोट्स आप लोग अगर फॉलो करते हो, मेरे वीडियो लेक्चर्स फॉलो करते हो, ठीक है।
एक पूछा जाता है ये C D M A, T D M A, C S M A C D and C M C S M A C S S, ठीक है। most important जो है वो यही है, यहाँ से O S I model, T C P I P model, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे एक पॉइंट जो कि नहीं बताया गया है शायद, I P V four classes, classful and classless addressing में क्लासफुल एड्रेसेस में हमारे पास ए से ई क्लासेस होती हैं, इनकी रेंज, इनका जो भी टाइप होता है वो आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। एक डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है ए आर पी से एंड आर ए आर पी से। नेक्स्ट है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, इसमें POP three and S M T P, I map, ठीक है, ये पूरा सेक्शन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये दो सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। मोबाइल टेक्नोलॉजी से बेसिक चीज़ें पूछी जाती हैं, सी डी एम ए जो भी हमारे मोबाइल में यूज़ होता है, मोबाइल के आई पी एंड मोबाइल के कम्युनिकेशन से रिलेटेड, ठीक है। एंड एक बेसिक क्वेश्चन वर्चुअलाइजेशन से पूछा जाता है, ठीक है। सो ये थी इंपॉर्टेंट topics. लास्ट यूनिट है हमारे पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो कि इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट नहीं है, इसका वेटेज कम होता है। तो इसमें पूछा जाता है मिन मैक्स सर्च, ठीक है। गेम प्लेइंग से बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है। अगेन ट्यूरिंग टेस्ट, जो कि TOC theory of computation unit में भी मैंने बताया था, तो एक बार पढ़ लो, दोनों में काम आएगा। नेक्स्ट है फजी रिलेशनशिप, फजी रूल्स, ठीक है, ये फजी सेट को बेसिक आप लोग पढ़ सकते हो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये यूनिट इंपॉर्टेंट ही नहीं है, आप लोग इसमें बेसिक चीज़ें पढ़ लो तो उससे क्वेश्चन आ जाए तो ठीक है, अदरवाइज कोई वो नहीं है, ठीक है। सो मैं सजेस्ट करती हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो, दैट इज इनफ, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रही है। So thank you so much and किसी भी तरह की क्वेरी है अगर आप लोगों को अभी भी तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हो, हमारी टीम डेफिनेटली आपकी हेल्प करेगी। So thank you so much and I wish you all the very best.